गणित दैनिक जीवन के लिए बहुत महत्वपूर्ण विषय है। गणित संगणनाओं का विज्ञान है। गणित का अर्थ उसके नाम में ही छिपा हुआ है, जैसे गणित गणना करना अर्थात गणनाओं का विज्ञान। हॉगवेन के अनुसार गणित सभ्यता एवं संस्कृति की देन है। रोजन बैकन के अनुसार गणित की शिक्षा मुख्य रूप एवं कुंजी है। लॉक के अनुसार गणित वह मार्ग है जिसके द्वारा बच्चों के मन या मस्तिष्क में तर्क करने की आदत स्थापित होती है। ए चांद कोई दीवाना है, कोई आशिक बड़ा पुराना है। ये चांद कोई दीवाना है, कोई आशिक बड़ा पुराना है। पीछे किसके ये भागे, सारी रात ये जागे, ये समा है या परवाना है, दीवाना है। ये चांद कोई दीवाना है, कोई आशिक बड़ा पुराना है। Hello friends, this is Vijay Rajpushp and welcome to VRP। आज हम लोग गणित के विषय के बारे में बात करेंगे। गणित शिक्षण शास्त्र, जो कि CTET के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट्स अदा करता है, भूमिका अदा करती है। पंद्रह नंबर का शिक्षण शास्त्र से पूछे जाते हैं। तो अभी आप सुन रहे थे बैकग्राउंड से कि गणित होती क्या है और गणित के बारे में किन लोगों ने क्या कहा। तो हम उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए और आपको बताते हैं Pedagogy of Mathematics, गणित शिक्षण शास्त्र। नाम से ही लग रहा है शिक्षण यानी शिक्षा पढ़ाना और शास्त्र माने वह चीजें। मैथमेटिक्स या गणित जो होता है जनरली टू कैलकुलेट, गणना करना। हम लोग गणित के अंतर्गत सिंपली जोड़ घटाव गुना भाग मुख्य प्रक्रिया के अंतर्गत ये करते हैं, गणना करते हैं। अगर आप कोई चीज को बेचते हैं, खरीदते हैं तो भी क्या करते हैं, एक कैलकुलेशन करते हैं, गणना करते हैं। मैथमेटिक्स टू लॉजिक, हम इसमें तर्क करते हैं, आंख मूंद कर हम विश्वास नहीं कर लेते हैं। अगर दो केजी दूध का दाम साठ रुपए है तो अगर आपसे चार केजी पूछा जाए तो आप उसमें लॉजिक, उसके तर्क के अनुसार ही काम करते हैं, ऐसा नहीं कि कुछ भी बोल दिए। To settle in the mind a habit of reasoning, तर्क की आदत मस्तिष्क में सेटल करते हैं। हम अपने मस्तिष्क में एक तर्क करने की आदत स्थापित करते हैं। The science of computations, the science of computations, संगणनाओं का विज्ञान है। The science of calculation, गणनाओं का विज्ञान, इसमें गणना की जाती है। टू मेजर, मापा जाता है, तोला जाता है और उसी का अध्ययन होता है इसमें।
क्रिएटिव सब्जेक्ट है, ये रचनात्मक विषय है। इसमें हमेशा नए नए तरह के कैलकुलेशन, नए नए तरह के विचार, नए नए तरीके के जो सवाल निकाली जाती है, डिस्कवर की जाती है, इन्वेंट की जाती है, जो कहिए आप। According to the Locke, Locke ने गणित के बारे में कहा कि mathematics is the path through which a habit of reasoning in children's mind, यानी गणित जो है वह मार्ग है through which a habit of reasoning in children's mind, जिसके द्वारा बच्चों के मन या मस्तिष्क में तर्क करने की ब्रेन इज एस्टेब्लिश्ड, मस्तिष्क में तर्क करने की आदत स्थापित की जाती है। यानी गणित वह मार्ग है जिसके द्वारा बच्चों के मन या मस्तिष्क में तर्क करने की आदत को स्थापित की जाती है। गणित जो होता है एक ऐसा विषय है जो हमारे रोजमर्रा के जीवन में हमेशा काम आती है। आप गणित के बिना विज्ञान विषय की कल्पना नहीं कर सकते। एक साधारण से साधारण आदमी भी अपने जीवन में गणनाओं करते हैं, चाहे वह खरीद बिक्री का हो या किसी और चीज का। तो गणित की जो अपने आप में एक खासियत है कि वह किसी तर्क लॉजिक पर ही बात करता है। Nature of mathematics, गणित की प्रकृति। देखिएगा, जिस तरीके से मनुष्य का नेचर होता है और चीजों का नेचर, उससे गणित की भी एक नेचर है, एक प्रकृति है। ये कैसी नेचर है? तो हमें गणित जो होता है ना, वह अमूर्त को मूर्त प्रत्यय में बदलना सिखाता है। मतलब अमूर्त का अर्थ होता है जो हम स्पष्ट रूप से नहीं दिखाई पड़ती है, तो वो अमूर्त है। लेकिन जो हमारे सामने होते हैं, जैसे आप जो व्हाइट बोर्ड है, वह जो आपको दिखाई दे रहा है वो कैसी चीज़ है? मूर्त है, जिसे हम देख सकते हैं। तो हमारा जो मैथमेटिक्स होता है वह अब एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्ट को कंक्रीट कंसेप्ट्स में चेंज कर देता है, कन्वर्ट कर देता है, यानी अमूर्त प्रत्यय को मूर्त प्रत्यय में बदल देता है। जैसे अगर हम कहते हैं कि त्रिभुज के तीन कोण होते हैं, तो आप क्या करते हैं? आपके अभी अमूर्त है, लेकिन जब हम इसे विजुलाइज कर देते हैं और हम कहते हैं कि ये हमारा त्रिभुज है और इसके तीन कोण है ए बी सी। तो आप जब इसको देख रहे हैं ना स्पष्ट रूप से, तो यही हमारा मूर्त है। दूसरा है senses are base of knowledge. हम सभी को पता है कि एवरीबॉडी हैज फाइव सेंसेस, पांच ज्ञान इंद्रियां होती है। आंख, आंख है, कान है, नाक है, जीभ है और त्वचा है। और सबका अपना एक काम होता है। जैसे आई का काम क्या है? टू सी, देखना। ईयर का काम क्या है? टू हियर, सुनना। नोज का काम क्या है? टू स्मेल। और टंग का काम क्या है? टू टेस्ट, स्वाद लेना। स्किन का काम क्या है? टू फील, महसूस करना। तो ये जो हमारे पांच ज्ञान इंद्रियां हैं वही ज्ञान का आधार है। हम उसी के आधार पर हम क्या करते हैं तो ज्ञान का आगे बढ़ाते हैं। The science of logical thinking, तार्किक सोच का विज्ञान है। इसमें हम तर्क लगाते हैं, इसमें हम एक सोच डेवलप करते हैं। यूनिवर्सल सब्जेक्ट, सार्वभौमिक विषय है। ऐसा नहीं है कि आप किसी और देश में चले जाएं, किसी और जगह चले जाएंगे तो यह जो है बदल जाएगा। अगर यहाँ दो और दो चार होते हैं तो कहीं भी दो और दो चार ही होगा। यह यूनिवर्सल सब्जेक्ट है। क्लियर एंड अप्रोप्रिएट लैंग्वेज, स्पष्ट एवं उपयुक्त भाषा है इसमें। ओन लैंग्वेज, अपनी ही एक भाषा होती है गणित की। Develop scientific outlook in children, बच्चों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण विकसित करता है। और base of other subjects as science, history, geography, दूसरे विषय का आधार है जैसे विज्ञान, इतिहास, भूगोल आदि। यानी हम संक्षेप में से कहे तो गणित में अमूर्त प्रत्ययों को मूर्त रूप में परिवर्तित किया जाता है, साथ ही उनकी व्याख्या भी की जाती है। गणित के ज्ञान का आधार हमारी ज्ञान इंद्रियां हैं। गणित तार्किक विचारों का विज्ञान है। गणित एक सार्वभौमिक विषय है और जिसके कारण इसकी सत्यता की जांच किसी भी समय तथा किसी भी स्थान पर की जा सकती है। गणित की भाषा स्पष्ट तथा उपयुक्त होती है और गणित की अपनी ही एक भाषा होती है। उदाहरण गणितीय पद, सूत्र, सिद्धांत आदि। गणित बच्चों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण विकसित करता है और गणित दूसरे विषयों का आधार भी माना जाता है। उदाहरण विज्ञान, इतिहास, भूगोल आदि में भी गणित प्रयोग होता है। तो हम अगले क्लास में थिंकिंग यानी चिंतन की बात करेंगे।
तो आज हम लोगों ने गणित शिक्षण शास्त्र के तहत देखा कि what is mathematics, गणित क्या होती है, Nature of Mathematics यानी गणित की प्रकृति क्या है, और नेक्स्ट आने वाले क्लास में हम देखेंगे चिंतन यानी थिंकिंग कैसे रोल अदा करती है आपके गणित में। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद है, आप नए सब्सक्राइबर हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी नए से नए वीडियो जब मैं अपलोड करूं तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले। टेक केयर, आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। Thanks for watching, keep watching, stay home, stay safe. घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।